हेलो एब्रीवन वेल्कम अगें टो लंग्रेटीवन तो काफी टाइम के बाद बोर्ड पर आने का मौका मिला है आप लोग ही देते हैं यह मौका भी और कैसे हो आप सब सब की पढ़ाई जो है वो अच्छी ही चल रही होगी तो ही मैंने इसलिए लगाया है क्योंकि यह जो सिट्वेशन है ऐसी कंडिशन में आप सभी की पढ़ाई जो है वो थोड़ासा रुक गई है या यह बोलने हैं कि पढ़ाई जो है चोड़ी सी Euasun Test जो है वो स्लिवर्स के से संबंध्य चै Eight तो सभी ने अच्छा पर्फॉमेंस दिया है इतना अच्छा रिझस आता है आप लोग तीचर बनेंगे जब इस चीज का आपको भी पता चलेगा कि आप लोग जो पढ़ा रहे हैं और बच्चे जो है वो आपको रिजल्ट जो है वो उसी वक्त दे रहे हैं तो आप लोगों की पढ़ाई जो है वो सक्सेस हो जाती है तो यही मेरा मानना है लेकिन देखिए ऐसी परिस्तिती में हम लोग दुबारा से बच्चे कह रहे थे मैं यूनि टेस्ट जो है वो दुबारा से स्टार्ट किया जाए बिल्कुल टेस्ट के लिए ही मैं आप लोगों के सामने आई हूं कि टेस्ट जो है वो इस वार हम ही चल चुका है कि RBSC की जो 6 से 10 तर की मैंने कम्प्रीट करवाई है आपकी हिस्ट्री और पॉलिटी जोगरफी सरने करवाई है तो इतना आप सब की को बता लग गया होगा कि हर एक चैप्टर में से कोस्चन जो है वो आया है यह हर बच्चा जानता है जो भी इस चैनल से जोड़ा हुआ है यह जो भी बुक से पढ़ा ही कर रहे है तो आप यही बताने वाली हूं कुछ बच्चों को ऐसे डाउट है कि इन बुक से सायद हमे फायदा ना मेले हम वे और कुछ पढ़ना पड़े माइन जो है वो उनका अभी भी इधर उदर रहता है जबकि आपके एक्जाम जो है वो हो चुगा होता कि के तब भी आपका माइन इधर तर भागता है तो यही चीज़े जो है वो मैं आपको आज बताऊंगी कि कैसे कुश् याद किये या नहीं किये इसकी बारे में आपको पता चल जाएगा टैस्ट जो है वो हम स्टार्ट करेंगे जिसमें मैंने सोचा है कि टैस्ट जो है इस बार हम क्लास बाई से स्टार्ट करेंगी यानि कि जैसे की हिस्ट्री का 6th class complete है तो उसको आप रिवाइस करेंगे पहले 499 रुपय में खरीदी गई थी, उसके बाद सर ने थोड़ा सा कम कर दिया था, मैंने बोला था, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो नहीं ले पा रही है, तो प्रीज आप कम करिये, तो उन्होंने कम करके किया, तो काफी बच्चों ने उस वक्त भी ले लिया है, ओवरॉल बा वीडियो भी नहीं देखे हैं, तो क्योंकि मैंने वीडियो जो है, वो कम्प्लीट वीडियो जो है, वो आपे यूटूब चैनल पर डाल दिये हैं, बिना किसी स्वार्थ के, ठीक है, ये चीज आप ही चांगती हो, उसके बाद आप लोग बुक से भी पढ़ रहे हो, कहीं स बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे, और अब इतना जादा तैयारी के बाद, अकर 50 कुशन में से 50 में से 50 जो है, वो हर बच्ची के आने चाहिए, ठीक है, मेरा ये मानना है, कि आपको एक दो कुशन में आप डाउट में रहते हैं, लेकिन यहां आप 50 में से 50 लेंगे, ठी लेकिन है, एकोनोमिक्स में कम्प्रीट करेंगे, इसके जाती आपकी साइकलोजी और हिंदी व्याकरण, हिंदी सिक्षन और सामाजिक अध्यान की सिक्षन विधियां, ये जो है, ये पैक्टिस जो है, वो आपकी रेगुलर चलती रहेगी जिब तक आपका एक्जाम नहीं समय हो जाता में एक्जाम जो है वो आज नहीं कंल नहीं कभी तो होगा ऐसा तो नहीं है कि एग्जाम नहीं होगा फॉर्म आपके भरवाय गए है एक्जाम तो पक्का होगा तो आप इतना निराज कें होते iK K आपने बीच में ग्याब कर दिया, छोड़ दी, तो आपको इतना सारा मैंटर जो है, वो इतनी याद करने में आपको बहुत तक्मी कोटीर होगी, बहुत परिशानिहोगी, आपको 2 गंटे जो है, मौर्निंग में, दो गंटे मौर्निंग में जो है वो learn करने के, याद करने के लेने ही होंगे, चाहे कोई कैसी भी परिस्तिती में हो, दो घंटे वो regular पढ़ाई करेगा, morning में, उन दो घंटों में सिर्फ और सिर्फ वो याद करेगा question answer, series को channel पर याद करे, चाहे PDF फाइल में याद करे, चाहे कैसे भी याद करे, ठीक है, याद करना है आप लोगों को, आप लोगों को पते है, जैसे कि आप लोगों के school में exam होते थे, तो हर मन्त जो है, वो class test होते थे, फिर unit test होते थे, end में जाके आपके जो है, वो final exam होते थे, तो तैयारी जो है, जब हमें इतना नहीं मैसूस होता था, लेकिन हम लोग regular रहते है, ऐसा तब भी नहीं था, तो उसी चीद को हम आज भी follow करेंगे, कैसे, मैं आप लोगों को 6 class कर complete जो है, वो मैं आपको date बता दूँगी कि इस दिन आपका test होगा, और आप लोग तयारी करकी आईएगा, time आपको बता दिया जाएगा, जैसा कि हमेशा से मैं आपको पहले 10 तक ही complete, आपकी राजिस्थान का GK जो है, वो PDF जिन्होंने लिए है, उनको मिल जाएगा, यह पहले से ही बता दिया गया था, तो आप इस चीद में बिलकुल भी परिशान नहीं हो, कि हम लोग जो है, वो खर्च कर चुके हैं, और हमें अभी तक राजिस्थान का GK ही नह आप लोगों को पहले से ही याद हैं, हम पूरा कर भी चुके हैं, ठीके, चलिए, अब हम बोड पर बात करते हैं, कि बोड पर मैंने क्या लिखा हुआ है, तो देखिए, बोड पर मैंने क्या लिखा है, कि R.D.C. की बुक से पिस्वी परिक्षा में इतिहास के प्रशन, इत आप लोगों पता होगा यह कुश्चन आप लोगों पढ़े या नहीं पढ़े, देखिए, पैगन मन्स का आनद मंदिर कहां है, यह आप लोगों को मैंने बहुत अच्छे से करवाया है, व्रहतर भारत का जो चैप्टर है, चैप्टर का ना मुझे इस वक्त याद नहीं आ जीता था, तो यह कत्वी राज चोहान में जीता था, आप लोगों को पता है, इस काम सब सभी जानते हैं, अब तो आपको इस चीज को बहुत अच्छे से ही याद भी कर चुके है, ठीक है, तो यह कुश्चन जोगा हो, आप लोगों को PDF फायर में या फिर वीडियो के ठीक है, फौर्थ क्या है कि संत मीराबाई के पती का क्या नाम था, बोज राज, ठीक है, अभी हमने राजिस्तन का जीके किया, वहाँ पर यह कुश्चन आया था, आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, इसके पहले हमने 6 से 10 तक कि जब RBSC की complete की थी, तो वहाँ पर भी हमने यह चट्र जो है पढ़ा था, जिसमें हमने मीराबाई की बारे में पढ़ा था, फेरिखत है कि चित्र sugar moments, बढ़ी ठड़ी संबंतित है, तो बताईए अगे कोश्चन पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, चित्र अग्ला शैली पढ़ी ठड़ी संबंतित है, किसे नागर इतना ज़्यादा तैयारी जो है वो कोई नहीं कराता है सबसे तरह आपको 6-7 की कंप्लीट करवाई है मैंने इसके बाद मैंने राजस्थान भी जीके की चैप्ट भी पढ़ाना स्टार्ट कर दी है और उसके कोशनाशन वो भी आपको मिल रहे है इसके ज़्यादा तैयारी जो है वो बैतर आपकी नहीं हो सकती है यदि मुझे इस तरीके से मुझे खुद को ही ऐसा टीचर मिलता जो मेर अपने जीवन का बलिधान किस ने दिया अम्रिता देवी ने तो लास्ट ये जो पेपर है उसी की बात कर रहे हूं किवल इतिहास की इतने सारे कुशन इतिहास में ही आए थी उस तक आनत मठ में बंदे मात्रम किसमें लिखा था बक्रिम जंग चटरची में ये भी कुशन अपने पड़ा है ऐसा कोई कुशन नहीं है जो मैंने आपको नहीं कराया है मैगनिस्टी इस किसका रादून था सेलुकस का कौन सारे चंद्रकुप्त दृत्य की राचे सभा में एक नव रत्ल नहीं था तो वहाँ पर चार ऑप्शन थे जिसमें फायान जो था वहाँ नव जनपत की राजगानी क्या थी बहुत अच्छे से फर्ष्ट चेप्टर में हमने देखा था मतर से जनपत की राजगानी क्या थी विराट लगर ठीक है थोड़ा समय आदूरा लिखा है इस आंसर में आपको बता ही देती हूं चेतामी राचुबटिया इसके लिखर कौन है तो यह भी आप लोगों को पता इसका अंसर केसी सिंग बारट है चेतामीरा चुबटिया के लेकर 14 एकी लंदन में वीर बिनायक तामुदर के अध्यर के चात्रवती किसमे दी थी यह कुश्चन देखिए कितनी बार आया है आग यसी की बुग में दो बार जो है वही यह जाता कि श्याम जी कृष्ण भर्माने इसी तरीके के और भी कुश्चन दे लगभग 17 यानि 17 कुश्चन जो है वह आपके RBSC की बुग से ही आये थे 17 ही आये थे आपके इतिहास में प्रशन आपके लास्ट येर के एक्जाम में और 17 के 17 ही आपके RBSC की बुग में से आये तो मेरा बस यही समझा रहा है आपको कि जो मेंटर आपको मिल चुका है उसको आप लेकर रखकर मत बैगिए ऐसा मत सोचिए कि एक्जाम होगा नहीं होगा हम तो इसी चीजों में अभी तक पड़े हुए इस चीज को सबको छोड़ दीजिए एक्जाम कभी तो होगा कभी तो होगा एक्जाम ठीक है तो उसकी तैयारी के लिए ऐसा नहों कि आप लोग अभी तैयारी छोड़ तो और आचानक से आपका पता लग जाए कि एक्जाम आगया है फिर हट बड़ा हट में सारी चीजे जो होच पोच हो जाएंगी और सारा का सारा आपका काम जो हो खराब हो जाएगा ठीक है आप लोगों का नुकसान होगा तो मेरा भी होगा मेरा क्यों होगा क्योंकि मेरे द्वारा आप लोगों को पढ़ाया गया है और आप लोग रिस्पोंस गलत देंगे तो वहां पर चैनल का मेरा खुद का नाम भी खराम होता है ठीक है तो हां मैं इस बार है ये उस्ताक गाना तक हिसम से द्जाओक एंगील हरा पूछ मुझत फ कि इसरान 50 चाहें लिए पूअने अपर खाव मतलब और को मुझे एकान बड़ा जाएं पहले है कि नहीं पड़ रहा है Кई मे cinqने सब्सक्राइब और फिर मुझे पता चलेगा कि हाँ जो पास ओने वालों की संख्या जो है वो इतनी कम रह गई और पढ़ने वालों की संख्या बहुत जादा थी तो सबसे ज़्यादा परिशानी जो है वो मुझे ही होगी ठीक है तो मुझे भी तो कुछ न कुछ आप लोगों से चाहिए मुझे यह चाहिए कि हर बच्चा जो है जो यहां 100% दे रहा है तो वो एक्जाम में भी दे और वो कैसे देगा आप पढ़ने के बाद बीच में छोड़ दो कि सारा काम जो है खराव हो जाएगा गर्वर हो जाएगी तो आप यह देखिए 14 कोशन तो मैंने ही लिखे है 17 कोशन जो है वो आपके इतिहास के आए हुए थे इसी तरीके से बूगोल के भी आए हुए थे और पॉलिटी के भी आए हुए थे ठीके पॉलिटी के जो है वो आपको क्या करना होता है मैटम जो हो समझना होता है समझने के बाद कोशन जो है वो किसी भी तरीके का पूछा जा सकता है लेकिन फिर भी कुछ पैक्ट होते हैं उनको तो आपको याद ही रखना होता है अनो जिससे कि आप लोग पढ़ाई करते रहेंगे। चैनल पर जो भी वीडियोस हैं आप लोग ग्रहूलर देखेंगे आपकी इच्छा के अगॉडिक, आपको इच्छा है तो आप देख सकते हैं। हैंदी सिक्षण की चलेगी जैसे ही राजिस्थान का जीके खतम होता है। अब व्याकरण की भी चलेगी। सामचिक सिक्षण के लास्ट यिर के कुश्न पेपर हम सॉल्व कर ही रहे हैं। साइक्लोजी की आपके टैस्ट से चली ही रही है। तो इस तरीके से हम लोग तयारी क अग सूजना मुझे देनी थी आप लोगों को SST के इतिहास की, सबसे पहले इतिहास का टेस्ट होगा, जिसमें कम्प्लीट 6th क्लास आप लोग तयारी करेंगे, आप लोगों को डेट जो है वो बता दूगी, ठीक है, सारे ही चेक्टर का टेस्ट होगा, कोई भी चेक्टर जो आप लोगों बहुत अच्छे से, और फुल मोटिवेशन के साथ, जैसे यह कुशन जो है, लास्ट यर के आप लोगों ने एक जटके में ही देखके सोचा के यह सारे हमें आके हैं, ऐसे ही आपके एक्जाम में जैसे ही कुशन पेपर आएगा, आप सारे के सारे जैसे ही दे जितना समझ पविखास होगा, उतना ही आप लोग सिक्षण विदियों में अपना 100% दे पाएंगे, चाहे वो कोई भी सिक्षण विदियां हो, ठीके, तक्नीक जो है वो सभी एकजसी ही रहती है, सिक्षण विदियां जो है वो, चाहे हिंदी हो, मैथ हो, साइन्स हो, कहीं भी हो, सिक्षण विदियां वही रहती है, ठीके बस उनको आप लोगों को सब्जेक्ट वाइस अपलाए करना आना चाहिए, तो इस तरीके से आप लोग तैयारी करते रहिए, फुल मोटिवेशन के साथ, मैं आपने आपको फुल मोटिवेट रखती हूँ, उसी तरीक है, चलती रहती है, और इस्तेतियां वह बदल जाएंगे, ठीके आप या मैं जो है, वह इन इस्तेतियों को कैसे बदल सकते हैं, खुद को ही पॉजिटिव रखकर, ठीके लेगिटिव चीज़ होती है, आमने सामने भी होती हैं, और जो हो रही है, उनको भी आप समझाओ, क कि लेगिटिविटी जो है, वह नुकसान ही पहुचाती है, कभी फायता नहीं देती है, पॉजिटिव से कम चे कम, यह तो होगा, कि हम लोग जो है, अपना माइंड जो है, वह सही रख सकते हैं, और आप लोगों के पास थी, और कोई रास्ता नहीं है, कि आप लोग पढ़ लेकिन फिर भी क्या करना है, यह चीजें चलती रहती है, और आगे जो है, चीजें बदल जाएंगी, और जैसे ही सिच्वेशन सही होती है, सारा तो सही हो जाएगा, आप लोग देखिएगा, एक्साम भी होगा, अब यह बुक्स जो है, ऐसा नहीं है, कि आप रीट के एक् 31,000 विकैनसी में से 31,000 ली लोग आएंगे, वे इतने 6,000,000 बच्चों ने फॉर्म डाले है, कुछ बच्चे जो है, यह जो रगेसी की बुक पढ़ रहे हैं, क्या यह कहीं और काम ने आई, पटवार में आपके यही बुक, SI में आपके यही बुक, RAS में आपके यही बुक ठीके, 1st grade, 2nd grade में, कहां आपका जो टाइम जो है, इसमें वेस्ट नहीं हो रहा है, आप लोग तो यह सोचिए कि आप लोग इतना अच्छा कर पा रहे हैं, कि यदि किसी बच्चे ने और भी exam के form फिल किये हैं, तो वहां उसको इसका 100% फाइदा जो है, वो मिलेगा, आज गांठ बाल लीजिए इस चीज को, ठीक है? अन्तु में भी में यही को हूँगी कि बार बार ही मैं यह कहते हूं कॉम कॉम से ख़ड़ो बार इस चीज को मैं चैया चुपी हूं का वायदा होगा वोक्स तो यही पढ़नी पढ़ेंगे तब भी आपको आज पढ़नी पढ़ेंगे एकल पढ़नी आपको ही है ठीक है मैंने तो पढ़ ली और अब आपको ही पढ़नी है तो इसी तरीकर से फुल मोटीविशन के साथ आप लोगों को मेरा सांत देना है में Thank you!